हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चनल दिया एक्जाम्फल पर मैं तो दोस्तों फाइनली रेलवी की तरप से ऑफिशल वेकेंसी का नौर्टिफिकेशन आउट हो चुका है कौन कौन से पदो पर भढ़ती निकली हुई है चलिए पूरा कुछ आपको वीडियो इंडियन रेलवे आपको इस वीडियो के बारे मताने जा रहा हूं तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों यह आपका देखिए ओफिशल नौर्टिफिकेशन जो के रेलवे की तरप से आपका जारी गया आप यहाँ पर देख सकते हैं गवर्मेंट ऑफ इंडिया मिनिस् दोस्तों अभी तक कुल 2024 में रेलवे की तरफ से तीन नौर्टिफिकेशन जारी किया हैं जिसमें जो पहला नोर्टिफिकेशन था आपका यह अपका आपका एलपी के लिए जो कि काफी इस टाम से आवेट्टेटिफिकेशन है और इसी के बारे में जानकारी ही गुली थी, और इसका जो notification रेल्वे के द्वारा mention किया गया था हूँ, जुलाई से सब्टेंबर के बीच में आपका notification आना था, तो बहुत जल्द आपको NTPC का भी notification देखने को मिलेगा, मेरी जो भरती हुए थी as a senior killer in Indian railway, level 5 पर, वो as a NTPC के तो जैसे ही भरती हाईगी, मैं आपको तुरंत बता दूँगा, डेली में आपको इस चैनल पर railway से जुड़ी हुई, कोई ना कोई daily update देता रहुआ, तो उसके लिए नीचे subscribe को बटन होगा, उसको subscribe को बटन को दबा लिजीगा, ठीक है, चलिक है, तो यहां पर देख लेते तो मैं दो post पर ले सकता हूँ, यहां तो OS पर, यह DMS पर, यान कि जो हो रहेगा आपका level 6 की post, और जो मेरी senior clerk है, that is level 5, तो जहां से मैं दो साल बाद automatic promotion हो जागा मेरा, यहां मुझे DMS मिलेगा, यह OS, मुझे यहां पर choice दी आती है, OS यान कि office superintendent, DMS यान कि depot material superintendent, यान कि क्यो technical supervisor, CS research and meteorological supervisor, ठीक है, यह, applications are invited from eligible candidate for various category of post given in the table below, the last date of submission application is 29 अगस, 29 अगस, the last date रखी गई है, important date यहां पर दे रखी है, कि कब से इसके form बढ़ना है start होगे, तो इसके form बढ़ना है start होगे 30 जुलाई से, यह इसका रोजगार वाला बर्जन है, ठीक है, जो रोजगार समाचार म आपका अखवार होता है, उसमें यह news publish की जाती है, इसके बाद इसका official notification आता है, तो official notification भी आपको एक से दो दिन में देखने हो यहां पर मिल जागा, इसकी paper form बढ़ने की date रहेगी 30 जलाई, last date रहेगी 29 सबस्त, यह एक महिना आपको total दिये जागा है, यहां पर, vacancies की बात आपको इन हैंड सेलीब लेगी 70 KK आराउंड मिलने वाली है, okay, medical standards इसमें नहीं लिखा हुआ है, जहां था कि इन पोस्ट के लिए जो आपका medical होगा, वो B1 या B2 हो सकता है, ठीक है, B1, B2 हो सकता है, A1, A2 भी हो सकता है, basically, जो ज़्यादा है वाले ही तो B1, B2 में आपका काम चल जागा, वाकि official notification आएगा, तो आपको उसमें इसकी detail मिल जाएगी, कौन से medical standard आपका मांगा है, यहाँ पर कुछ category होती है, A1, B1, A2, C2, B2, तो आपका medical मांगा जाता है, age की बात करने तो 18 से 36 साल है, बहुत ये अच्छी news है, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं, the include age relaxation of 3 साल, यानि कि वैसे इसकी जो age होती थी, 18 से 33 साल होती थी, बट इसे बढ़ा कर railway ने जो COVID का duration गया, और काफी समय से railway की भरती नहीं नहीं निक दी ती, तो उसके लिए उन्होंने क्या किया है, 3 साल का age relaxation दिया, इसलिए 18 से 36 साल कर दिये, तो जो भी candidate overage हो रहे थे, उन जोंस को मिला कर, यहां पर टोटल है, 17 इसकी है और 7,934 जो है आपकी अधर पोस्ट है, तो यह केवल अगर आपको करना है तो गोरखपुर के लिए रहेगा, और बाकी जो अधर पोस्ट है वो all RRB के लिए, अभी RRB के लिश्ट बता तुमा, जिसमें आपकी जेई है, ज पोस्ट दिया सकती है, बहुत सारे काम होते है, ड्राइंग सेक्शन में आपके काम होते है, अपर आपको दिया आता है, जो भी आपका ऐसा चीज जिसमें आपके इंजिनेरिंग का इस्तिमाल होता है, वो आपको यहां पर दिया आती है, इंजिनेरिंग है, यहां पर आपक यह पोश्टर जीएगी दी जाती है, यह पोश्ट है आपकी लेवल 6 की पोश्ट रहेगी, 35,400 बेसिक है, और इसका जो इन हैंड आपको सेल भी मिलेगी, वो 60 KK राउंड मिलने वाली है, ठीक है, 60 KK राउंड, इसमें भी 18-36 साल यहां पर रहे जाए और इसमें बेकनसी जो DMS होता है, वो Cable Store में ही होता है, यहां पर देख लेते हैं कि age केम आई है, तो age आपकी जो count होगी वो 1 जनवरी 2025 है, यान कि इसमें भी देख सकते हैं आपकी, इसमें जैसे अभी July चल ला है, बड़े एक age जो calculate करेंगे, वो बात से calculate कर रहा है, यान कि आज से लगवा 5- अगर आपका वेटिंग में है, तो आपको यह फॉर्म बनने नहीं दिया जाएगा, ठीक है? चले, medical standard की बात कर लें, तो यह भी आपका जो notification हागा, उसमें detail में बता दिया जागा, reservation and suitability की बात करें, तो वो भी PWD candidate को मिल जाएगी, बात करें, एक साथ है, SCST candidate का, इसके बात करें mode of examination क्या होगा, तो आपका CBT होगा, यान की computer based test होगा, जिसमें two stage होगे, एक आपका हो आपको detail में बता हूँ, तो channel से जुड़ जाएगी हो, before railway की पलपल की update के लिए, बात कर लें कि fees कित्ती रखेंगे, ये examination की, तो यूर candidate है, ठीक है, यहाँ पर देखें, SCST और ex-armission, female, transgender, minorities, और e-economically backward class, EVC, इनको छोड़के, जो other candidate है, general, OBC और EWS, उनके लिए जो फीस जो हर attempt करते हैं, ओके, चली, ठीक है, यहाँ पर देखें, और भी चीज़े लिखें, candidates are required to go through post parameter table and vacancy table of detail notification, जब detail notification आगा, तो सब पूरा आपको detail पता लिया, किस post के लिए किया का चीज़े मांगे लिए, और basically यहाँ पर यहाँ पर यह वाली post आगा, इसमें थोड़ा specific notification आएगा, तो मैं आपको समय पता दूंगा, applying to more than one RRV by a candidate will result in the rejection of application, आप यह की RRV में जो है, अपलाइ कर सकते है, RRV की लिस्ट यह है, टोटल आप देख सकते हैं, यहाँ पर देख हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, ब तो दोस्तों पूरी जनकारी मैंने आपको दे दी है एक फूल नोटिफिकेशन जैसे ही आगा मैं आपको वीडियो बना के तुरंद बता पूंगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करके रखेगा और इसके रिगार्डिंग आपको प्रेपरेशन करानी होगी तो आप बोल देएगा बिल्कुल मोस्ट इंपोर्टेंट जो प्रिवीश एपको पूछेगे वह आपको डीटेल में करवा दूँगा तो चली इतना ही रखते है इस वीडियो वीडियो चला और लाइक कर दें चैनल क को स्वेयर और सब्सक्राइब जरू गड़ेने टेलिग्राम को जरूर लग दिल है तब तक के लिए जयाहिन जया भारत